उत्तर प्रदेश आदर्श व्यापार मंडल ने व्यापारियों के 14 सूत्रीय मांग पत्र जारी करने के एक दिन बाद से प्रमुख राजनीतिक दलों के वरिष्ठ नेताओं को मांग पत्र देने का कार्यक्रम शुरू कर दिया है। इसी क्रम में शनिवार को उत्तर प्रदेश आदर्श व्यापार मंडल के प्रदेश अध्यक्ष एवं कनफेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया ट्रेडर्स के प्रांतीय चेयरमैन संजय गुप्ता के नेतृत्व में व्यापारियों का एक प्रतिनिधिमंडल BJP सांसद डॉक्टर रीता बहुगुणा जोशी से मिला और व्यापारियों की मांगों का 14 सूत्रीय मांग पत्र सौंपा। संजय गुप्ता ने बताया कि व्यापारियों की समस्याओं के स्थायी समाधान के लिए और व्यापारियों के व्यापार को बढ़ाने के लिए प्रदेश भर के व्यापारियों से राय मशविरा कर 14 सूत्रीय मांग पत्र तैयार किया गया है, जिसमें प्रदेश में ई कॉमर्स नीति बनाए जाने, व्यापारी नीति आयोग के गठन के साथ साथ व्यापारी स्वास्थ्य बीमा योजना की मांग सहित 14 मुख्य मांगे हैं।
उत्तर प्रदेश आदर्श व्यापार मंडल ने पूरे प्रदेश के व्यापारियों से राय मशवरा करके चौदह सूत्री मांग पत्र तैयार किया है व्यापारियों की समस्याओं का संकलन करके। आज आदर्श व्यापार मंडल ने भारतीय जनता पार्टी की घोषणा पत्र समिति की सदस्य डॉक्टर रीता बहुगुणा जोशी जी को हमने अपना मांग पत्र दिया ताकि व्यापारियों की मांगों को भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र में शामिल किया जा सके। आदर्श व्यापार मंडल की यह रणनीति है और ये मांग है कि इस विधानसभा चुनाव में जो प्रमुख राजनीतिक दल व्यापारियों की समस्याओं को अपने एजेंडे में रखेगा, हमारी मांगों को जो अपने घोषणा पत्र में शामिल करेगा, इस चुनाव में व्यापारी उसी दल को अपना ताकत देंगे, उसी दल को समर्थन देंगे, उन्हीं के साथ जाने पर विचार करेंगे। हमने अपनी बातों को विस्तार से डॉक्टर रीता बहुगुणा जोशी जी को बताया है, उन्होंने एक एक बिंदु पे हमसे चर्चा की है और ये वायदा किया है कि प्रदेश आज बैठक है घोषणा पत्र समिति की, अध्यक्ष जी के सामने बातों को रखेंगे और अधिक से अधिक विषयों को जो उसमें सम्मिलित किया जा सकते होंगे उनको सम्मिलित करेंगे।
क्या कुछ बातें रही हैं उसमें जिसको लेकर चर्चा हुई है?
हम लोगों ने इसमें व्यापारी समाज विदेशी ई कॉमर्स कंपनियों द्वारा गलत तरीके से किए जा रहे व्यापार से बहुत परेशान है, तो हम लोगों ने यह मांग की है कि प्रदेश में ई कॉमर्स के लिए नीति बनाई जाए, व्यापारी नीति आयोग का गठन किया जाए, व्यापारियों के स्वास्थ्य बीमा के लिए स्वास्थ्य हेल्थ कार्ड जारी किए जाएँ, दुर्घटना बीमा योजना का दायरा बढ़ा करके उसको उस कोविड में उसमें ऐड किया जाए, दूसरी महामारियाँ भी उसमें ऐड की जाएँ यदि किसी व्यापारी की उससे मृत्यु हो जाती है। जो बाज़ारें स्वाभाविक रूप से रेजिडेंशियल में कॉमर्शियल में तब्दील हो गई हैं, उन बाज़ारों को रेजिडेंस उसका लैंड यूज चेंज करते हुए उसको मार्केट स्ट्रीट घोषित किया जाए। वाटर टैक्स जिन व्यापारियों ने कनेक्शन नहीं लिया हुआ है उनको जल का बिल ना आवे। बिजली का कनेक्शन जो कॉमर्शियल है, जितनी बिजली उतने दाम, अगर हम पर हमने बिजली का जो कनेक्शन है उस पर Fix charge, minimum charge, demand charge, ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए।
आदर्श व्यापार मंडल के आज एक दर्जन से ज़्यादा प्रतिनिधि मेरे पास आए हैं और उन्होंने आ, क्योंकि सभी राजनीतिक दलों का घोषणा पत्र बन रहा है और हमारा भी संकल्प पत्र बनने के राह पर है, इन्होंने अपनी मांगें हमको प्रस्तुत की हैं। इन मांगों में बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो कि स्वीकारने योग्य हैं और मैं इन्हें आज कमेटी के सामने रखूंगी, जो हमारी मैनिफेस्टो कमेटी है उसके समक्ष रखेंगे। और देखिए, व्यापारियों के प्रति हमारी पार्टी का हमेशा ही, बल्कि समाज के हर वर्ग के प्रति बहुत ही संवेदनशील हम लोगों का एक रुख रहा है और व्यापारी हमारे प्रसन्न रहे ऐसा हम चाहते हैं। तो हमारी चाहे वो केंद्रीय सरकार हो या प्रदेश सरकार हो, निरंतर कोशिश करेगी कि हमारी अर्थव्यवस्था मजबूत हो और तभी होगी जब हमारा व्यापारी प्रसन्न हो। तो इस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे।
हर खबर पर होगी आपकी पकड़। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल VidrohiANAND को और बेल आइकॉन दबाना न भूलिए।